इसके अलावा मैं unacademy पर एक वेरीफाइड एजुकेटर हूं। अगर आप किसी भी सरकारी जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं unacademy लर्निंग एप पर। सर्च करें मेरा नाम Abhinav सिंह और आप UP triple S C mandi parishad, lower PCS, railway व अन्य सभी एग्जाम से संबंधित इंपॉर्टेंट लेसन व कोर्स को फ्री में देख सकते हैं। अगर यहाँ पर आप railway exam, NTPC और railway group D के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप यहाँ पर railway exam के लिए कोर्स ले सकते हैं। और अगर आप मार्च महीने में लेते हैं तो आपको यहाँ पर 10% का डिस्काउंट मिलेगा। 10% का छूट पाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप एंटर करेंगे referral code जो कि है ABHINAVSINGH-4636, ठीक है। और यहाँ पर आपको सीधा 10% का पूरा डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं, यहाँ पर टॉप एजुकेटर आपको यहाँ पर पढ़ाएंगे। क्वेश्चन नंबर आपका दिया गया है पहला, किसी संगीत यंत्र की ध्वनि तीव्रता मापी जाती है। तो चार आंसर यहाँ पर दिया गया है और इस क्वेश्चन का क्या रहेगा आंसर आपको ये बताना है, ठीक है। आपका आंसर है डी, यानी कि डेसिबल। डी आपका रहेगा बिल्कुल सही आंसर। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर का रक्त बैंक कहलाता है। चार आंसर प्लीहा, यकृत, हृदय या किडनी। आपका जो बिल्कुल सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, यानी कि प्लीहा। यहाँ पर ये कुछ बातें हैं जो कि आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है इनको, ठीक है। यानी कि प्लीहा आमाशय तथा डायाफ्राम के बीच में तथा यकृत के बाईं ओर स्थित गहरे लाल रंग की संकरी एवं चपटी सी लसिका ग्रंथि होती है और वयस्क मानव में यह रक्त बैंक का कार्य करती है। आगे यहाँ पर क्या है कि यह रुधिर के तत्कालीन आवश्यकता से अधिक लाल रुधिराणुओं का संग्रह करके रखती है और आवश्यकता पड़ने पर इन्हें रुधिर में मुक्त करती है। इसके रुधिर पत्रों में भरा बहुत सा रुधिर भी आवश्यकता पड़ने पर सामान्य रुधिर संवहन तंत्र के लिए मुक्त किया जाता है। इन बातों को ध्यान में रखेंगे। आगे हम बात करेंगे बर्फ की गुप्त ऊष्मा कितनी होती है। चार आंसर आपके सामने यहाँ पर दिया गया है। आपका जो आंसर है यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका रहेगा बिल्कुल सही आंसर। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे खाने का सोडा, इसे क्या कहते हैं, इसका जो रासायनिक सूत्र है उसका नाम क्या है, यानी कि इसका नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, यानी कि N A H C O three, ठीक है। तो इन बातों को यहाँ पर ध्यान में रखेंगे। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे अगला क्वेश्चन है कि बीसीजी वैक्सीन किस रोग में प्रयुक्त होता है। तो चार आंसर, आपका आंसर है बी यानी कि क्षय रोग, इसका आंसर नंबर आपका रहेगा बी।
आगे यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो महत्वपूर्ण पॉइंट है जो कि आपको ध्यान में रखना है कि क्षय रोग या इसे हम ट्यूबरक्लोसिस टीबी कहते हैं, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक जीवाणु द्वारा संक्रमित बीमारी है। इसकी खोज रॉबर्ट कोच ने किया था और इस बीमारी से बचने के लिए बीसीजी टीका यहाँ पर लगाया जाता है। ठीक है, तो ये काफ़ी आपका क्वेश्चन महत्वपूर्ण बनता है। ऑप्शन सी, यांत्रिक को वैद्युत ऊर्जा में ये बदलता है। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो अगला क्वेश्चन है कि विटामिन यानी कि निम्न में से कौन सा यहाँ पर आपका सुमिलित नहीं है, vitamin C, vitamin B one, vitamin D या विटामिन के। तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का यानी कि option number C vitamin D. Vitamin D का जो रासायनिक नाम होता है उसका नाम होता है कैल्सीफेरॉल होता है, कैल्सीफेरॉल। तो इसमें सी वाले में गलती है, बाकी ए बी और डी बिल्कुल क्या है, सही है। ठीक है, तो इन बातों को यहाँ पर अच्छे से ध्यान में रखेंगे, आपको ये पता होना चाहिए। यहाँ पर क्या विटामिन सी बिल्कुल सही है, विटामिन बी वन भी सही है और विटामिन डी क्या है आपका ये कैल्सीफेरॉल होता है। ठीक है, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखेंगे, बाकी आपका ये विटामिन के हो गया। तो ये काफ़ी आपका महत्वपूर्ण विटामिन और उनके रासायनिक नाम। आगे हम बात करेंगे मोटर गाड़ियों में साइड की वस्तुओं को देखने के लिए प्रयुक्त दर्पण होता है, किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? आपको आंसर नंबर आपका रहेगा ए यानी कि उत्तल दर्पण, और ये काफी आपका यहाँ पर क्वेश्चन महत्वपूर्ण बन जाता है। ठीक है, आगे बात करेंगे स्टेनलेस स्टील किन अवयवों का मिश्रण है? तो चार आंसर यहाँ पर दिया गया, यानी कि ऑप्शन ए लोहा प्लस कार्बन, ऑप्शन बी लोहा प्लस जिंक, ऑप्शन सी तांबा प्लस जिंक, ऑप्शन डी लोहा निकल क्रोमियम। तो इसका आंसर नंबर आपका है डी यानी कि लोहा निकल प्लस क्रोमियम। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, देखिए यहाँ पर ये आपका पूरा डिटेल है कि देखिए आयरन 89.4 परसेंट, क्रोमियम दस दशमलव जीरो परसेंट, मैग्नीज जीरो दशमलव पैंतीस परसेंट, कार्बन जीरो दशमलव पच्चीस परसेंट। ठीक है, इसमें सिलिकॉन नहीं मिलाया जाता, जबकि अल्प मात्रा में निकल जीरो दशमलव आठ परसेंट आपका मिलाया जाता है। आगे हम बात करेंगे पेनिसिलिन के यहाँ पर खोज किसने किया, काफ़ी महत्वपूर्ण है, यह क्वेश्चन पेपर में बहुत बार पूछा गया है और आपका आंसर है इसका ऑप्शन बी यानी कि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। आगे यहाँ पर हम बात, यहाँ पर आपको ये पता होना चाहिए कि पेनिसिलिन एक प्रकार का प्रतिजैविक यानी कि एंटीबायोटिक है और इसकी खोज वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे टायलिन एंजाइम का संबंध है, तो चार आंसर यहाँ पर दिया गया है, आपका आंसर है सी यानी कि लार, आपका रहेगा बिल्कुल सही आंसर। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो क्वेश्चन नंबर आपका अगला है कि जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का अनुपात भार के अनुसार है, कितना है, यानी कि एक अनुपात आठ। आपका जो आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर आपका रहेगा डी।
आगे यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो अगला क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है कि औद्योगिक अविशालता विज्ञान शोध केंद्र स्थित है। चार आंसर आपका दिया गया है और आपका आंसर इसी यानी कि लखनऊ में है। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका जो अगला है कि वसा में घुलनशील विटामिन यहाँ पर कौन सा आपका नहीं है, और यह क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, पेपर में ये बहुत बार पूछा गया है, लगातार कई बार आ चुका है। आंसर आपका है डी यानी कि विटामिन बी एंड सी। अब यहाँ पर आपको किन बातों को अच्छे से ध्यान में रखना है कि विटामिन जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं, ये शरीर की उपापचयी क्रियाओं में भाग लेते हैं, इनकी कमी से शरीर में विभिन्न प्रकार के अपूर्णता रोग हो जाते हैं और इन्हें दो भागों में बांटा गया है। पहला आपका है कि जल में घुलनशील विटामिन यानी कि विटामिन बी और विटामिन सी। दूसरा आपका है कि वसा में घुलनशील vitamin, vitamin A, D, E और के। तो इसको बहुत अच्छे से तैयार करेंगे, ये पेपर में हमेशा आपका पूछा जाता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। आगे बात करेंगे रक्त समूह ओ कहलाता है, इसे क्या कहते हैं? चार आंसर आपके सामने यहाँ पर दिया गया है। इसे बोलते हैं सार्वजनिक दाता, यानी कि ये सबको अपना खून दे सकता है। ठीक है, तो काफ़ी आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये बन जाता है। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में प्रकाश ऊर्जा बदलती है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, यानी कि ये आपका बदलता है रासायनिक ऊर्जा। इसका जो आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आपका रहेगा बी। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो अगला क्वेश्चन है कि कौन सा ध्रुवीय यौगिक नहीं है, तो चार आंसर आपके सामने यहाँ पर दिया गया, इसका आंसर नंबर आपका सी यानी कि सी सी एल फोर। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे प्रा, कि प्राथमिक रंग यहाँ पर कौन सा है, लाल, हरा, नीला या उपरोक्त सभी। तो आपका जो आंसर है यानी कि ऑप्शन डी यानी कि उपरोक्त सभी। ये क्वेश्चन भी काफ़ी आपका महत्वपूर्ण है, पेपर में ये बहुत बार पूछा गया है। अब यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल में हम बात करेंगे, यानी कि आपको ये पता होना चाहिए कि प्रकाश में तीन मूल या प्राथमिक रंग होते हैं, जैसे कि लाल, हरा और नीला। इनको मिलाने से द्वितीयक रंगों यानी कि पीला, मेजेंटा एवं पीकॉक नीला का निर्माण हो सकता है। एक प्राथमिक और एक द्वितीयक रंग के जोड़े को एक दूसरे का पूरक रंग कहते हैं और सभी प्राथमिक रंगों अथवा सभी द्वितीयक रंगों को मिलाने पर सफेद रंग के प्रकाश के यहाँ पर उत्पत्ति होती है। इसके विपरीत चित्रकार के लिए लाल, नीला और पीला यहाँ पर आपका प्राथमिक रंग माना जाता है। ठीक है, चलिए आगे यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो अगला क्वेश्चन है कि निम्न तत्वों की कमी से घेंघा रोग हो जाता है। तो किसकी कमी से आपका घेंघा रोग होता है, आपको ये पता होना चाहिए, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आपका आंसर है डी यानी कि आयोडीन।
आगे यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मैग्नेटाइट है, तो चार आंसर, और इसका जो आंसर नंबर आपका है ऑप्शन बी यानी कि F E three O four. Question number आपका दिया गया यहाँ पर अगला आपका कि इसरो का मुख्यालय कहाँ पर है, तो इसरो का मुख्यालय कहाँ पर आपको ये बताना, ये क्वेश्चन काफ़ी आपका महत्वपूर्ण है और ये पेपर में बहुत बार पूछा गया है। आपका आंसर है बी यानी कि बैंगलोर, ठीक है। और ये काफ़ी आपको क्वेश्चन महत्वपूर्ण बनता है। आपको ये पता होना चाहिए कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो भारत का राष्ट्रीय अंतरिक्ष संस्थान है, जिसका मुख्यालय कर्नाटक प्रांत की राजधानी बेंगलुरु में है, ठीक है। और इसरो को शांति, निरस्त्रीकरण और विकास के लिए वर्ष 2014 के इंदिरा गांधी पुरस्कार से इसको यहाँ पर सम्मानित किया गया था। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी सबसे हल्की गैस यहाँ पर है, तो चार आंसर आपके सामने यहाँ पर दिया गया है और क्या रहेगा इस क्वेश्चन का आंसर आपको ये बताना है। तो आंसर आपका रहेगा ऑप्शन बी यानी कि हीलियम। और ये क्वेश्चन काफ़ी आपका यहाँ पर महत्वपूर्ण आंसर बी यानी कि ट्राम्बे। तो ये काफ़ी आपका क्वेश्चन महत्वपूर्ण बनता है, आपको इसको अच्छे से यहाँ पर तैयार करना है। यहाँ पर क्या है कि बी ए आर सी यानी कि Bhabha atomic research centre, Bhabha परमाणु अनुसंधान केंद्र ट्राम्बे मुंबई महाराष्ट्र में है, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो अगला काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि घाव का अध्ययन क्या कहलाता है, तो घाव के अध्ययन को क्या कहते हैं आपको ये बताना है। और ये क्वेश्चन भी काफ़ी यहाँ पर आपका महत्वपूर्ण बनता है आने वाले एग्जाम्स के लिए। इसे बोलते हैं, इसका आंसर नंबर आपका रहेगा ऑप्शन सी यानी कि ट्रोमेटोलॉजी। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो अगला क्वेश्चन है कि पीडिया पीडियाट्रिक्स निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है, तो आपका आंसर यानी कि शिशु रोग, इसका आंसर नंबर आपका रहेगा सी। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर अगला है कि निम्न में से किसकी कमी से रिकेट्स होता है, vitamin D, C, vitamin K या विटामिन ए, तो आपका आंसर है यानी कि विटामिन डी। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो क्वेश्चन नंबर अगला है कि निकट दृष्टि दोष संबंधित है, तो चार आंसर यहाँ पर आपका दिया गया है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इस क्वेश्चन का जो आंसर आपका है यानी कि ऑप्शन नंबर बी यानी कि दूर की वस्तुओं का ना दिखना, यानी यानी कि जो दूर की वस्तुएँ होती है वो नहीं दिखती है, ठीक है। यहाँ पर आपको किन बातों को ध्यान में रखना है कि निकट दृष्टि दोष में व्यक्ति पास रखी वस्तु को देख लेता है, किंतु एक निश्चित दूर से अधिक दूर की वस्तु को यहाँ पर ये स्पष्ट नहीं देख पाता है, और इस स्थिति में दूर की वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर न बनकर उसके आगे या पीछे बनता है। इसके निवारण के लिए उपयुक्त फोकस दूरी के अवतल लेंस का यहाँ पर प्रयोग करते हैं। निकट दृष्टि दोष में प्रायः नेत्र गोलक के बड़े हो जाने पर या कॉर्निया अथवा लेंस की अधिक मोटा हो जाने के कारण रेटिना तथा केंद्रित बिंदु के बीच यहाँ पर दूरी जो है वो बढ़ जाती है, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पर बात करेंगे कि अल्फ्रेड नोबेल ने यहाँ पर आविष्कार किया, तो चार आंसर आपके सामने यहाँ पर दिया गया, दिया गया है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। आपका आंसर सी है यानी कि डायनामाइट। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे इंसुलिन एक प्रकार का है, तो ये क्या है आपका एक हार्मोन, यानी कि आपका आंसर नंबर रहेगा ऑप्शन ए।
यहाँ पर हमने बात किया है टॉप के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों के बारे में जो कि आपके पेपर में बार बार पूछे जाते हैं। अगर आपको ये पूरा लेसन पसंद आया है तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें लेटेस्ट अपडेट व नोटिफिकेशन को सबसे पहले पाने के लिए। Take care, bye bye, see you.